नमस्कार दोस्तों, TargetwithPsparihar में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों को मालूम है कि इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को शिक्षक भर्ती से संबंधित आ, हमेशा पल पल की न्यूज़ दी गई है। तो उसी क्रम में दोस्तों आज ये एक इन्फॉर्मेशन आई है कि जिसके बारे में आप लोग कई दिन से पूछ रहे थे कि सर ये तीस और तैंतीस वाला कट ऑफ का मामला कहाँ तक पहुँचा और आगे क्या हो सकता है। तो दोस्तों मैंने तो हमेशा व्यक्तिगत रूप से आप लोगों को यही बताया है कि तीस तैंतीस वाला पक्ष काफ़ी मजबूत है और आज नहीं तो कल भले ही कुछ दिन बाद जो भी निर्णय आएगा तो ज़्यादा संभावना है कि तीस तैंतीस के पक्ष में आना चाहिए। तो दोस्तों इसकी आज एक कोर्ट में स्पेशल अपील थी और जो स्पेशल अपील थी कोर्ट नंबर नौ में संदीप कुमार मिश्रा एक विद्यार्थी हैं, उन्होंने इस अपील को किया था। और जो जिन एडवोकेट जिन वकीलों ने बहस किया पक्ष और विपक्ष, एक थे पंडित एस चंद्रा और एक थे हिमांशु राघव जो विपक्ष के वकील थे। तो दोस्तों आज काफ़ी देर बहस हुई और अच्छी बहस हुई और जो हालांकि निर्णय तो नहीं निकल पाया, इसकी अगली डेट सत्ताईस तारीख दे दी गई है। फ्रेश केस, केस लगा हुआ है और लेकिन जब ये ये केस हो गया, जब बहस हो गई तो उसके बाद में भी विद्यार्थियों के समूह, जैसा कि आप लोगों को तो मालूम होगा कि इलाहाबाद में तीस तैंतीस के लिए काफ़ी जोरदार दारी से जो विद्यार्थी लोग हैं इसमें लगे हुए हैं। अलग अलग तरीके की रणनीति यहाँ पर बन रही है और कई वकीलों से अपडेट लिया गया कि सर इसमें क्या हो सकता है, तो वकीलों ने बताया कि तीस तैंतीस का जो पक्ष है ये काफ़ी मजबूत पक्ष है और ज़्यादा संभावना है कि तीस तैंतीस के पक्ष में ही कुछ आए निर्णय। असली जो होगा तो असली जो न्यूज़ होगी वो तो खैर फाइनल जो ऑर्डर पे मालूम चलेगा, लेकिन अगर वकीलों की राय या ज़्यादा लोगों की राय पूछी गई तो सभी ने यही बताया कि तीस तैंतीस को हटा पाना आसान नहीं होगा। तो दोस्तों ये एक आज की अपडेट थी। और एक चीज़ की इस डेट को इसलिए भी आगे बढ़ा दी गई क्योंकि ये भी आ, किसी ने बताया वहाँ पर कि तीन और केस तीस तैंतीस के ही विभिन्न कोर्टों में लगे हुए हैं। इन सभी केसों को उस एक ही केस में सम्मिलित करके और फिर फाइनल सुनवाई सुनवाई की जाए। तो दोस्तों कुल मिलाकर के तीस तैंतीस के पक्ष में चार केस अब तक हो चुके हैं। तो दोस्तों ये जो भर्ती है जो है अभी भी पचड़े में पड़ सकती है अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती। क्योंकि जब बहस चल रही थी तो एक बार जज साहब ने ये भी कहा जोरदार से कि जब ये अंतरिम आदेश दिया गया है और विचाराधीन है, केस चल रहा है, तो इस शिक्षक भर्ती को आगे क्यों बढ़ाया गया, ये जज साहब का स्टेटमेंट था। तो हो सकता है कि दोस्तों अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती, हालांकि उतने विद्यार्थी पास नहीं हो पाए हैं, इकतालीस हज़ार विद्यार्थी ही पास हो पाए हैं। तो ठीक है दोस्तों, जो भी होगा वो हम लोग सत्ताईस तारीख को मालूम चलेगा और जैसे भी कोई अपडेट होगी तो आप लोगों को दी जाएगी। और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये वीडियो पसंद आया हो या इस तरीके की न्यूज़ आपको पसंद आती हो तो दोस्तों लाइक अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।